सिर्फ और सिर्फ हार्ट अटेक्स से होती है यानि कि हर चार में से एक डेथ हार्ट अटेक्स से सबसे अफसोस की बात यह है कि हार्ट अटेक्स से जितनी भी डेथ होती है उसमें से 50% से ज्यादा डेथ जो होती है उन लोगों के उम्र 50 साल से कम होती है और 25% यानि 25% से ज़्यादा जितनी डेथ होती है उनकी उम्र 40 साल से कम होती है और यह हमारे देश भारत के लिए सबसे शर्मनाक है कि पूरे वर्ड में जितने भी हर्ट पेशेंट है उसके 60% हर्ट पेशेंट सिर्फ और सिर्फ हमारे देश में है यानि कि अगर पूरे वर्ड में 10 करोड लोग heart के patient हैं उसमें से 6 करोड लोग सिर्फ और सिर्फ हमारे देश यानि भारत में हैं यानि कि हमारे देश heart disease में number one है आज हमारे देश में 30,000,000 लोग हर साल heart attack से मरते हैं यानि कि रोज हमारे देश में 9 से 10 हजार लोग heart attack से मर जाते हैं। आपने अक्सर अपने आसपा सुना होगा कि आज कल बहुत यंग लड़कों के भी heart attack हो रहे हैं। और बहुत सारी death आज कल यंग लड़कों के भी हो रही है। Ministry of Health and Family Welfare के नुसार पिछले 9 महीने में COVID-19 से हमारे देश में करीब 1.5 लाख लोग की death हुई है। जबकि पिछले 9 महीने में heart attack से हमारे देश में करीब 22-23 लाख लोग मर चुके हैं। लेकिन इसकी जानकारी आपको नहीं होगी। लेकिन COVID-19 से अगर 1.5 लाख लोग की भी मौत हुई है तो पूरा देश हिला हुआ है। पिछले कुछ ही महीनों में मशूर क्रिकेटर कपिल देव जिनकी एस सिर्फ 61 एर है और जो हमेशा खेलते हैं, दोड़ते हैं, भागते हैं, अच्छी डैट लेते हैं उनको heart attack हुआ। उसके बाद मशूर कॉरियोग्राफर डांसर रेमो डुसूजा जिनकी उम्र सिर्फ 46 एर है और वो बहुत अच्छे डांसर हैं, हमेशा जिम, प्रैक्टिस, दोड़ना, भागना, डांस करना उसके बावजूद उनको heart attack हुआ। उसके बाद हमारे देश के मशूर क्रिकेटर सौरफ गाउंगली जिनकी एस सिर्फ 48 एर है, जो कि इतने अच्छे क्रिकेटर हैं, हमेशा दोड़ते, भागते, जिम करते और उसके बावजूद उनको भी heart attack हुआ। दोस्तों, हमारे देश में जितने भी लोग heart attack से मरते हैं, उनमें अक्सर लोग hospital तक भी नहीं पहुँच पारते हैं। तो आएए, आज इस वीडियो में हम जान लेते हैं, कि अगर अचानक किसी को heart attack आए, तो उसे तुरंत क्या करना चाहिए, तो आज मैं आपको तीनों पैतके हिसाब से बता हूँगा, कि emergency में अगर किसी को heart attack आए, तो हमें क्या करना चाहिए, कौन सी दवाई लेनी चाहिए और दोस्तों, अगर हमने इसको mission बना के, खुद को aware किया और लोग को aware किया, तो मेरा आप से वादा है, कि हम हर साल, लाखो मरने वाले लोगों की जिंदियां बचा सकते हैं, क्योंकि heart attack से मरते हैं, तो आएए जानते हैं, कि हमें करना क्या है? दूस्तों, सबसे पहले हमारे देश के मशूर काडियलॉजिस्ट, डॉक्टर बीमल चाजेड से जान लेते हैं, कि heart attack में होता क्या है, और emergency कहते किसे हैं? Emergency में होता क्या, एक बर पहले बताओ, emergency हार्ट के patient को एक होता है, जबकि उसकी heart attack हो चुकी है, जब heart attack हो जाए तो क्या होगा? बहुत ज़्यादा pain होगा, बैठे-बैठे pain होगा, पसीना-पसीना होगा, ये emergency है, इसका मतलब heart attack हो गया है. तो दोस्तों, अब जानते हैं, nutrition path के साब से, वर्ड के renowned nutritionist, Dr. विश्रू प्राय चौदरी से, कि अगर किसी को अचानक heart attack आए, तो क्या करना चाहिए? So, heart attack के वक्त emergency में, what is medically proven, canine pepper, इसको कहते हैं, लाल मिर्च, और इसके अंदर active ingredient, capacine, that is the active chemical नाम है, लाल मिर्च के अंदर, और वो कैसे काम करता है, जैसी वो जीब में जाता है, वो blood circulation को तेजी से बढ़ाता है, oxygen flow को बढ़ाता है, और blood clotting को immediately, कहीं blood clot हो रहा हो, बड़ी त connection है उसके, राइट, तो जैसे ही पहला symptom आता है, heart attack का, पहला ऐसा लगता है, पसीने चूट रहे हैं, बहुत तेज से दर्द हो रहा है, ऐसा लग रहा है, कोई heart को से निचोट रहा है, तो the first symptom में, अगर वो लाट मिर्च को चबाना शुरू कर देंगे, चबाना शुरू कर रोक सकते हैं, so this is what is medically proven science कि इस से heart attack को immediately, 60 seconds में, you can halt it, you can stop the heart attack there within 60 seconds, दोस्तो इस लाल मिर्च वाली बात को, देश के मशूर काडिलोजिस्ट, डॉक्टर वीमेल चाजेर ने भी कहा है, आईए सुनते है, लाल मिर्च हाट के लिए भी बढ़िया माना जाता है, पर किस बख़ दोस्तों ये ता nutrition path के साब से, अब जानते हैं, राजीख भाई दिक्षित से कि homeopath के साब से, अगर अचानक हाड़ attack आए, तो कौन सी दवाई लेनी चाहिए? कान में ये मिलेगी, इस दवा को आप इस्तेमाल करें, जैसे sorbitrate इस्तेमाल करते हैं, sorbitrate की बारे में आप जानते हैं, गोली है, जो जीब के नीचे डॉक्टर कहता रख लो, ये एक दवा ऐसी ही है, वो बिलकुल ऐसे ही खाम करती है, आपको मरने से तो बचा ही लेगी, उ एकोनाइट, इसके आगे एक नंबर लिखना पढ़ेगा, नंबर नहीं मिलेगी, 200, 200 लिखतीजे, एकोनाइट 200, ये लिक्विट फॉर्म में, पांच मिली लिटर की शीशी खरीट के रखिए, दस रुपई के आपके, और उतनी शीशी से सौ लोगों की जिन्दगी आप ब हर्ट एरिया में हर्ट हीजर में बहुत तेज पेन हो रहा है, इस दवा की एक बून जीप पे डाल दीजे, पेशेंट एकी बून, पांच साथ मिनट पहीं वो कहगा, हाँ हाँ, बहुत रिलीफ हो गया, ठीक है, फिर एक और बून डाल दीजे, पांच साथ मिनट के बार, तो दोस्तों अब जानते हैं कि एलोपेत के हिसाब से हार्ट अटेक के समय कौन सी दवाई लेने चाहिए तो आईए सुनते हैं हमारे देश के मशूर काडिलॉजिस्ट डक्टर वीमल छाजेड से जो कि साउल हार्ट सेंटर के फाउंडर भी है और डारेक्टर भी है जिस बकत हार्ट अटेक हो जाए उस बकत क्या करना चाहिए कौन सी दवाई लें कि हार्ट अटेक में मिनिममम उसका एफेक्ट हो जाए या हार्ट अटेक रुख जाए तो ऐसा कौन सा दवाई हो सकता है, तो हमारे medical science में एक combination बनाई गई है, इसको हम लोग बोलते है, emergency pill system, ये emergency pill system में क्या है, तीन दवाईयां होती है, एक aspirin होती है, जो 325 mg लेना है, और एक clopidogrel है, वो 75 mg की दो tablet लेनी है, और एक atorvostatin है, वो 80 mg लेनी है, ये तीनों tablet को अग heart attack हो, तो immediately वो दवाईयां को आप पानी के संग पी लो, वो immediately जाके aspirin को तो चबा के भी ले सकते हैं, और वो जाके immediately blood को पतला करेगा, cholesterol को कम करेगा, और heart attack का effect रोक दे, ये heart attack को ही रोक दे, तो कभी भी मन में suspect हो के चाती में दरद हो रहा है, लग रहा है, हाट attack होने वाल तो उसके effect को minimize करने की काम करेगा, तो दोस्तों ये थी ती तीनो पैथ के हिसाब से, कि nutrition पैथ के हिसाब से क्या करना चाहिए, होमेपैथ के हिसाब से क्या करना चाहिए, और अचानक किसी को heart attack आये तो, मैं एक बार और आपको ये तीनों को clear करता हूँ, बहुत ध्यान से आप से डॉक्टर विश्रू प्राय चौजरी जी ने बताया कि heart attack आये तो हमें लाल मिर्च चवानी है, लाल मिर्च कच्ची हो या सुखी हुई, ये दोनों हमें पवानी है और गरम पानी पीना है, या पिसी हुई लाल मिर्च की funky भी ले सकते हैं और गरम पानी पी सकते है जी हैं दोस्तों पिसी हुई लाल मिर्च की एक फंकी ले सकते हैं और गरम पानी पी सकते हैं, होमियोपैत के हिसाब से राजीव दिक्षिर जी ने बताया कि अगर heart attack आये, उस समय हमारे जीप के उपर हमें एक बूंद एको नाइट 200 की डालनी है, और फिर 5 मिनट बाद इसरी बूंद डालनी है, तीन बूंद से ज्यादा हमें एक दिन में ये दवाई नहीं लेनी है, अब बात करते हैं ऐलोपैथी की heart attack के लिए, डॉक्टर विमल चाजेर जी ने ये तीन दवाईयां बताई है, इसको ध्यान से देखिए, सबसे पहली दवाई है, एस्पिन 325 इसकी एक टैबलेट लेनी है, दूसरी दवाई है, कलोपीडो ग्रेल 75 एमजी, इसकी दो टैबलेट लेनी है, ये टैबलेट खून को पतला करती है, और तीसी दवाई है, अटर्वोस्टेटिन 80 एमजी, इसकी एक टैबलेट लेनी है, ये कलस्ट्रोल को कम करती है, दोस्तो तो मैं यहाँ पर आपके परसनल सेशन देना चाहूँगा कि इन चारो टेबलेट को चार खुराग बनाकर अलग-अलग पाउच में रख ले एक पाउच आप अपनी गाड़ी में रखें एक पाउच आप अपने ऑफिस में रखें एक पाउच आप अपने ऑफिस के लैप्ट एसी तरह से आप लाल मिर्च की पुडिया बनाकर या लाल मिर्च का आपको भी आपो ध्यान है कि इन तीनों में से एक ही दवाई का सेवन करना है या तो आप लाल मिर्स का सेवन करें या आप एकोनाइट 200 का सेवन करें और या आप ऐलोपेथि की बताईवी दवाई का सेवन करें तीनों को एक साथ यूज ना करें दोस्तो एक बात जो सबसे जरूरी है वो यह है कि उस समय आप बिल्कुल भी ना घबराएंगे तो आपको situation और खराब हो जाएगी बिल्कुल भी ना घबराएंगे अगर आपने इस तरह से किया तो आपको कुछ नहीं होगा दोस्तो इस उपाय और इस medicine से हम लोग लाखों लोग के जिंदियां बचा सकते हैं तो मेरी आप से request है कि आप एक social काम जरूर करें कि आप इस video कैसी लगी अपनी राय जरूर लिखें और अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करें ताकि मैं आगे आपके लिए इसी तरह की informative वीडियो बनाता रहूं चैनल को सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि कोई मेरी नई व और आपके लाइक बटन को जरूर लाइकन को सब्सक्राइब करें तो लोगे प्रेस करें दो है